नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज रहस्यमय सिद्धभूमि तथा सूर्य विज्ञान इस पुस्तक के प्रथम अंश को संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। इसके मूल उपदेष्टा महामहोपाध्याय पद्म विभूषण डॉक्टर पंडित गोपीनाथ कविराज जी हैं। संग्रह एवं अनुवाद किया है एस एन खंडेलवाल जी ने। एस एन खंडेलवाल निवेदन करते हैं, सूर्य विज्ञान दीर्घकालीन अध्यावसाय, नियमानुवर्तिता तथा गुरु कृपा से ही प्राप्त हो सकता है। इस ग्रंथ के संयोजन का मात्र उद्देश्य है ऐसी प्रेरणा देना तथा इच्छा का उद्बोधन करना, जिससे इस लोकोत्तर विज्ञान के प्रति रुचि का जागरण हो सके। स्मरणीय है कि श्रद्धा सदा विजयिनी है, सर्वार्थ साधिनी है। योग ज्योतिषाचार्य पंडित डॉक्टर ब्रह्म गोपाल जी भादुड़ी के अनुसार समय, गति, वस्तु एवं पथ का अन्योन्याश्रय संबंध है। गति के लिए वस्तु आवश्यक है। वस्तु गति पाकर पथ का अवलंबन लेती है। गति की माप के लिए समय का महत्व सर्वत्र मान्य है। मन की स्थिति कालांतर्गत है, अतः काल स्थित मन की संज्ञा है स्थूल मन। विशिष्ट मन गति के साथ संयुक्त रहता है। विज्ञान के अनुसार प्रत्येक वस्तु में दो तत्व हैं, पूरक पॉजिटिव एवं अनुपूरक अपूरक निगेटिव।
जीवन मुक्ति एवं परामुक्ति देहावस्थान काल में ही होती है। जैसे एक काला व्यक्ति मेकअप द्वारा गोरा प्रतीत होता है, वैसे ही चरम केंद्र बिंदु प्राप्त साधक स्थूल कणयुक्त शरीर प्राप्त करता है, जो एक ही साथ स्थूल एवं सूक्ष्म स्थिति संपन्न है। परंतु एक साथ है एवं नहीं है कहना कैसे संभव होगा? इसके लिए उदाहरण देते हैं। सांख्यिकी के अनुसार 40 एवं 50 के बीच यदि कोई प्राप्तांक इसके मध्य का हो तो ऐसी स्थिति में चौवालीस दशमलव नौ तक उसकी गणना चौवालीस अंक श्रेणी में की जाती है और मात्रा की वृद्धि से वह पैंतालीस की श्रेणी में आती है। इससे यह तत्व बुद्धिगम्य हो जाएगा। ज्ञान तथा शक्ति दोनों ही अनंत हैं। दोनों ही अनंत भाव से ईश्वर में विद्यमान हैं। ज्ञान स्थिर है, शक्ति में चांचल्य है, इसलिए पूर्ण ईश्वर की शिव तथा शक्ति रूपेण कल्पना की जाती है। योगी ईश्वर है, परंतु पूर्ण ईश्वर नहीं है। बाबा कहते थे कि जीव कभी ईश्वर नहीं हो सकता। सिद्ध स्थानों में विचित्रता है। ये सभी सूक्ष्म सत्ता में अवस्थित रहते हैं। उपयुक्त व्यक्ति के समक्ष व्यक्त हो जाते हैं। विज्ञान की क्रिया में ज्ञान है, क्रिया भी है। ज्ञान न रहने से क्रिया संभव नहीं है। जब तक भेद ज्ञान नहीं कट जाता, तब तक इच्छा शक्ति का प्रयोग संभव नहीं होता। उल्लेखनीय है कि वर्तमान गुलाब के उपादान में विश्व सृष्टि का मूल उपादान भी वर्तमान है।
अतः उसे अन्य किसी रूप में परिणित किया जा सकता है, क्योंकि इसमें सभी वस्तु के उपादान निहित हैं। गुलाब फूल इसलिए है कि इसकी सृष्टि में गुलाब के ही उपादान विशेषतः कार्यरत हैं। जीव की कर्म शक्ति, योगी की इच्छा शक्ति तथा भगवान की कृपा शक्ति सभी निमित्त के अंतर्गत हैं। जप रहस्य। सर्वप्रथम कुमारी सेवा आवश्यक है। यही ज्ञानगंज का विधान है। तदंतर जप की आवश्यकता है। जप और ध्यान द्वारा व्यक्ति अपनी भावना, श्रद्धा के अनुरूप अपने इष्ट का दर्शन प्राप्त करता है। अर्थात जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूर्ति देखी तिन तैसी। यह सब रूप आत्मा का ही रूप है। साक्षात्कार होना अभिन्नावस्था का प्रतीक है। यहाँ मन, इंद्रिय बोध और जगत का भान नहीं रहता। केवल चैतन्यमय स्वरूप की सत्ता ही अवशिष्ट रह जाती है। मनुष्य जन्म दुर्लभ है। मनुष्य प्रारंभिक अवस्था में पशु के समान ही होता है, क्योंकि उसमें काम, क्रोध, लोभ, मोह अवस्थित होता है। मनुष्य का नैतिक विकास काल एवं साधना के अधीन है। आध्यात्मिक विकास में अहंकार ही प्रधान बाधा है। कर्म प्र, कर्म प्रकृति के गुण सत रज तम द्वारा संपन्न होता है, परंतु मनुष्य स्वयं को कर्ता मानने को विवश होता है। जब साधना, जप, तप, ध्यान, कृपा आदि से अहंकार शून्य होता है, तब जीव दृष्टा है और भगवान करता है। धन्यवाद। नमस्कार। परमात्मा का संजीव कुमार।